आप सोब हेलों डोस्तों क्या हाँ चाले है आप सभिकिए मैं हूं आप सभी का दोस्त एडु उस्त साहिल आएट दोस्तों आज के सवीडियो में मैं बैटल करवाने जाहरा हु शिवा बस इंइन सुप्रहीजों मास्टर मोई में देखने को मिला है वो अब एक न्यू इंडिया सुपहियो के नजरीय सी भी अगर हम देखे उसे तो अहां उबर कर आया है तो यह जाना काफी जादा इंट्रस्टिंग होगा क्या यह नया इंडिया का सुपहियो जाने की शिवा डिफीड कर सकता है जो में एंड तक तो यह ज़रूर ही बन रहें तो नाव विदाउट वसिंगी मोर टाइम लेस्ट केट स्टाड़िया कि दोस्तों वीडियो में गबने से पहले जैसा कि आप सभी को पता ही है कि मेरी आप सभी से सर्फ एक रिक्वेस्ट रहती है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो या कर देना साथ में जो बैल आकन देख रहा है ना उससे भी प्रेस करके ऑल पर स्लेक्ट कर देना अगर और यह सब कर लिया है सुनाओ शुरू करते हैं इस बैटल को यानि कि शिवा वर्स इंडियन सुपर ही उसकी सब बैटल को पहले शुर करें यानि कि विदा उसके अगनियास्तर के तो वह उत्रह पावफुल नहीं रहा जाता है उसमें उसे काफी दजलिती फीड कर दिया जाएगा क्योंकि है तो वो इसके अगनियस्ट में यहां पर जीवन एंड रोबोट है और इनकी अगर बैसिक फॉर्म की बात की जाए व लव शिवा जो खुद ही एक अस्तर है अगनियस्तर अगर अपने उस हाई लेवल फाइर मैनुपलेशन की पावर को फुल स्केल पर यूज करता है तो क्या वह ऐसे में डिफीड कर पाएगा यहां जीवन एंड रोबोट को शिवा की जो फाइर है हाँ वो कुछ हद तक इन तो रोबोटी तो जो उसका अंदर से मेटल अलोहा है वो नहीं पिखलता है और इसमें यह भी पता चलता है कि जो चिटी है उसका सिस्टम 5 में काफी अच्छे से वर्क करता है ना कि खराब पढ़ जाता है वो जब तो ऐसे में अगर जो शिवा है वो अपनी हाई लेवल फ वुलेट को भी शूट कर सकता है यहां पर जो शिवा है वो अब dop से उन्हों पुलेट कर सकता है वोग सकता है अब रोबो तेंगे करने के बादा ली आहिए यहां पर जीवन की तो तो इसका अनसर कहीं ना कहीं तब पहुंच जाता आ है क्या बात कुछ जीवन है वो एक गेम से बाहर आया हुआ क्रेक्टर है जिस वजह से हम उसे AI कंसीडर कर सकते हैं अगर उसके उपर अटेक भी कर दिया जाए तब भी जो वो जीवन है वो अपनी बॉड़ी को पिक्सल फॉर्म में कनवर्ट करके वापस से उन सभी चीज़ों को रिजनरेट कर एक सिवर ए जीवन है वो धीम पर जाएगा अगर जो शिवा फाई में कर सकता है तो इनरजी ब्लास्त घंव बाहर तो इनकी तव्ट काफी ही जाटा देखनी लाइक क्टर को तो इस बैटल को जो शिवा है उसके पास या वो खुद एक अस्तर है अगनी अस्तर पर जब उसे अगनी को कंट्रोल करना है मतलब तो थोड़ी देर तो हो ही जाती है अपने अंदर की energy को create करने में और fire को manipulate करने में बट यहां पर बात कुछ हैसी है कि जो मिन्नमुली है हम सभी को पता है कि उ फिर वो एक super hero बन गया जिसके बाद जो मिन्नमुली है उसके पास उसकी inner power से यानि कि उसे अपनी power से activate करने में जादा time नहीं लगता अगर हम comparison करते हैं या शिवा से और साथी में जो मिन्नमुली है वो physical काफी ही जादा strong है शिवा के मुकाबले में साथी में वो काफी advantages है क्योंकि जहां शिवा के पास सरफ एक ही ability है higher level file manipulation की वहीं पर जो मिन्नमुली है उसके पास super strength, super speed, super durability and ऐसी ही काफी सारी other advantages है including उसकी जो telekinetic powers है अब जो मिन्नमुली है वो इस battle में harm तो काफी होगा क्योंकि जो शिवा के fire attack है वो काफी अच्छा damage देंगे मिन्नमुली को but at the end मिन्नमुली उन सभी को survive करके शिवा को knockout कर देगा वसे मिन्नमुली कि इस battle में मिन्नमुली wins, now अब बात करते हैं शिवा वसे super sing के battle की, अगर super sing से उसकी bug को अलग कर दिया जाए यानि कि without super sing की bug के वो से फिर नौ में बनके रह जाता है क्योंकि उसकी powers and abilities उसकी bug में है but यहाँ पर comparison में तभी मज़ा आएगा, इन दोने की battle में तभी मज़ा आएगा जब इनको इन दोनों के full form में लिया जाएगा, यानि कि जो शिवा है वो अपनी full power को unlock कर चुका है और उसके पास high scale fire manipulation यानि कि high level fire manipulation की ability है वो काफी अच्छे से और काफी high scale पर fire को manipulate कर सकता है और वहीं जो जो से तरफ super sing है उसके पास भी उसकी pug है अपनी pug के होने के बाद वो काफी ही जदा powerful बन जाता है जब super sing की pug उसके साथ रहती है और battle में उसकी pug को इससे अलग कर पाना भी काफी ही जदा मुश्किल होता है क्योंकि तब वो काफी the strong होता है so overall जब इन दोनों क तो यहां पर obviously जो super sing है वो इस battle को जीच जाएगा so yes super sing wins now अब बात करते है शिवा वही शक्तिमान की तो no doubt यहां पर जो शिवा है वो सर्फ एक ही element यानिक fire को control कर सकता है बैट जो शक्तिमान है वो लेटरल में सभी के सभी elements यानिकी fire water वायू earth and space इन सभी को control करने का potential रगत है जिस वर से यहां पर शिवा के लिए अभी शक्तिमान को defeat करना है कि बहुत ही बड़ा challenge होगा जो कि जो शिवा है वो शक्तिमान से भी हार जाएगा तो overall conclusion कुछ जैसा है कि जो शिवा यहां वो कुछ इंदि उसको defeat करने का potential रखता है बाकियों को नहीं और हां इस battle में मैं ने flying jet and Chris को consider नहीं किया इसका एक reason है क्योंकि इनको अलग से एक video में बनाने वाला हूं इसके पर एक separate video बनाऊंगा जिस मैं इस battle को discuss करेंगे क्योंकि वीडियो को द्यादा नंबर नहीं करना है तो भी sure कि आप उस video को भी check out करना हा शायद वो video उसके पाद आ सकती है या इस देखे रहे हो तो यह भी बताओ कैसी रही यह वीडियो अगर आपको परसंद आगे तो be sure like से सब्सक्राब करें ना सुनाओ मिलती है next video मैं तब देख लिए बड़ बैटिकेंगें बाबए